असलाम अलेकम नाजरीन, आज हम आपको भूना कोश्ट पकाना सिखाते हैं इसके लिए हमें एक किलो गोश्ट, वन टी स्पून नमक लगा के इसको रख दे पांच अदर टमाटर कटे हुए, दो अदर छोटे प्यास कटे हुए फिर आदा कप दही फेटा हुए, अच्छी तरह से इसको फेंट ले, फिर एक कप तेल और दो टेबल स्पून लसन अदरत, दो टेबल स्पून धनिया, जीरा पिसा हुए, एक तेबल स्पून लाल मिर्च, एक टी स्पून काली मिर्च एक टीस्पून घरा मसाला एक टीस्पून नमक हरा धनिया यह गार्लिक कटा हुआ कार्णिश के लिए और दो अदध हरी मिर्चें कटी हुई कि दो अदध तेज पत्ता तीन अदध बड़ी लाई ची यह सिन्मेन दो स्टिक सिन्मेन और यह जीरा साबत जीरा एक टीस्पून चार अदध हरी लाईची छे अदध लाउंग छे अदध लाउंग अब हम इस हाड़ी में तेल डालते हैं तेल गरम हो जाए तो फिर हमने तेल को अची तरह गरम कर लें फिर हम इसमें प्यास डाल देंगे प्यास को हिलाते रहें जब प्यास ब्राउन हो जाए हलका प्यास का कलर देखें हलका लाइट गोल्ड हो जाए पिर इसमें लसन अतरक डाल दें दो तीन मिनट पकाने के बाद फिर हमने इसमें गोस्ट डाल दें गोश्ट डालके फिर इसको हिलाएं चम्चे को अच्छी तरह करा। हिलाने के बाद भी हमने मसाल्या और टाल देना है फिर इसको हिलाते रहें जब तक हमारे गोश्ट का कलर चेंज हो जाए। थोड़ी गोष्ट की खुश्बू भी आने लग जाए और इसको चमचा हिलाते रहें दस से पंदरा मिनट तक इसको हिलाते रहें अभी वेट करें ये पक रहा है अभी देखें इस गोष्ट का कलर चेंज हो गया ये लाल में अपिसावा मसाल भी तरह है पिसमें दाओ अभी तरह इसका बिल्कुल कलर चेंज करना है तकरीबं 50 मिनट तक इसको भूँड़ना है यह देखिए बिलकुल ब्राउन हो गया भूणने के बाद इसी शक्ल जब हो जए फिर इसमें टमाटर डालेें तमाटर डालने के बाद इसको अच्छी तरह मिक्स कर दें फिर इसमें हमने पानी डालना है तक rolls ॥ तक्रीबन डेज़ ग्लास पानी डालना है इसमें हला के तो फिर हमने इस पे न ठकना लगा देना है ताकि ये गोष्ट गल जाए 45 मिनट से लेकर एक घंटा तक देखिए नाजरीन हमारा गोष्ट जो है वो गल चुका है अब हमने इसमें थोड़ी देर इसको भूनना है तकरीबन 5-10 मिनट के लिए इसको भूनके तो फिर हमने इसको देखे तेल अलादा हो जाए गोष्ट से जब गोष्ट से तेल अलादा हो जाए तो फिर इसमें दही डाल दे दही डालने के बाद 5 मिनट तक इसको भूने खिलाते जाए जब पानी थोड़ा खुश्क हो जाए दही का, ये देखिए, पानी थोड़ा खुश्क हो गया, पानी तस मिनट फिर इसमें ये हरा धनिया, हरी मिर्च और अधरक डाल कर इसको हिलाते रहें, एक दो मिनट के लिए, तो अब हमारा जो सालन है, वो तैयार है, बाद में इसके गर्म मसाला भी डाल सकते हैं आप, आईए अब हम आपको खा के बताते हैं इसका जाएका, सबर्दस जाएके से भर पूर्ट भूना हुआ गोश्ट तैयार है,